बिलासपुर में एक फैमिली है, उन्होंने मेरे एडॉप्ट करा दो हज़ार तेरह में।
हम्म हम्म अच्छा।
वो ले गए मेरे को कि भाई चलो, उनके बच्चा नहीं था, डेथ हो गई थी उनके बेटे की, तो उन्होंने ले लिया बेचारे, वो भी शरीफ आदमी है, ऐसे बुजुर्ग है।
हम्म हाँ हाँ
मतलब चलो अपने माँ बाप नहीं हुई तो इनकी तो सेवा हो ही जाएगी, यही माँ बाप हैं, वही माँ बाप हैं अब तो। हो तू छड़ चरखे छड़ चरखे दा प्यार कुड़े असां औना नी बाहरों, बाहर कुड़े असां मिलना नी बाहरों। जिसके घर में काम करता था वो बुढ़ी बेचारी बकना राती ग्यारह बजे, तेरे सो गल आया टीवी सौंदा ही नहीं आ।
अच्छा।
और बस वैसे ही कोई शो होना वैसे ही करते रहना, मतलब शीशे के सामने। तो उस अम्मा ने बेचारी ने कोई पंद्रह शीशे तोड़ दिए
अच्छा लगता है कि इतना स्ट्रगल लाइफ जो है वो पहले पूरी वैसे रही है ना।
हम्म, मतलब ऐसा था कि रोटी भी नहीं मिलती ही बचपन में, मतलब ऐसे ही, ऐसे क्या बोलते हैं, तब जैसे बोरी होती उनमें सोना पड़ता था।
और हम्म
पर चलो समय समय करते हुए कहीं पहुंच गया, किसी के घर में काम करते करते पढ़ भी गया, सब कुछ हो गया।
हम्म हम्म
फिर उसके बाद हो गया मैं यहाँ पे बिलासपुर में एक फैमिली है, उन्होंने मेरे एडॉप्ट करा दो हज़ार तेरह में।
हम्म हम्म अच्छा।
वो ले गए मेरे को कि भाई चलो, उनके बच्चा नहीं था, डेथ हो गई थी उनके बेटे की, तो उन्होंने ले लिया बेचारे, वो भी शरीफ आदमी है, ऐसे बुजुर्ग है।
हम्म हम्म हाँ हाँ
मतलब चलो अपने माँ बाप नहीं हुई तो इनकी तो सेवा हो ही जाएगी, यही माँ बाप हैं, वही माँ बाप हैं अब तो।
बिल्कुल। हम्म
तो उन्होंने भी कभी महसूस नहीं होने दिया कि हमारा बेटा नहीं है या इसको भी कोई दिक्कत नहीं, आज तक सब ठीक है।
हाँ
तो वैसे वैसे करके ही मतलब कोई नहीं था फैमिली के, हाँ एक्टरों का या किसी का वो था सपोर्ट था, किसी का भी सपोर्ट नहीं था, खुद ही सारा।
हम्म
तो चाहना तो बचपन से ही थी कि टीवी से देखना करें, डांस सीखते रहना पूरा दिन, नाटक देखते रहना। जिसके घर में काम करता था वो बुढ़ी बेचारी बकना राती ग्यारह बजे, तेरे सो गल आया टीवी सौंदा ही नहीं आ।
अच्छा।
और बस वैसे ही कोई शो होना वैसे ही करते रहना, मतलब शीशे के सामने।
हाँ
तो उस अम्मा ने बेचारी ने कोई पंद्रह शीशे तोड़ दिए कि पूरा दिन शीशे के शीशे के शीशे के है काम करना कि शीशा देखना।
अच्छा।
तो शौक था एक अंदरूनी, पर कभी दस ही नहीं सके क्योंकि सपोर्ट किसी का था नहीं।
हम्म
उस टाइम फ़ोन भी नहीं थे, छोटे फ़ोन थे उस टाइम, बड़े फ़ोन लेने की किसी की हिम्मत ही नहीं थी, मतलब था, उस टाइम था ही नहीं। आज तो हर किसी के पास है, चाहे जो गरीब है चाहे बड़ा।
तो हून मतलब जेह्ड़ा गाना आया, क्योंकि बहुत सारे भजन भी तुसें गाई चुके, कन्नै इक गाना जेह्ड़ा आया, ते कि'यां मतलब शुरुआत कि'यां होई, मतलब किसदा साथ?
शुरुआत मतलब जे उमंग भाई हैं जो आप, आप जानते हो, मेरे साथ काफ़ी उन्होंने सॉन्ग करे हैं।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ उमंग हम्म
तो एक एक बार उन्होंने उनके गाने की प्रमोशन थी कि तेरे भवना का नज़ारा निकलना था उस टाइम।
हम्म
तो रात को उन्होंने मेरे को बुलाया कि श्याम तू आ जा। भाई जानते थे नहीं एक दूसरे को कौन है, मुझे पता नहीं था, मतलब पंजाब से आया कोई दाढ़ी वाला, बड़ी बड़ी दाढ़ी रखवा ली थी, मतलब पता नहीं कौन है भाई, मैं भी पहली बार चला और बुलवा लिया मेरे को।
हाँ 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 अच्छा।
तो मैं बैठा रहा सलोनी में, यहाँ पे सलोनी है आपके यहाँ पे।
हम्म
तो रात के नौ बज गए, बंदा फ़ोन ही चक्के।
हम्म।
मैं ले हूँ ना अगे जोगा ना पीछे का घरा मन जाऊँ कि जाऊँ। तो वैसे ही फिर रात को मैं चल पड़ा, जब फिर आगे एक गाड़ी आ गई, फिर चलो जी, तो वहाँ पे ले गए मेरे को, माइक दे दिया।
हम्म।
<laughs> कभी माइक नहीं पकड़ा ना देखा नहीं पब्लिक आगे कम नहीं पड़ा ही मतलब हूँ क्या करूँ बोले गाना गा, मतलब गाना तो पूरी उम्र तो गा गाया नहीं, हम किसी के सामने गलाया नहीं, आज गाना क्या गाऊँ भाई।
हाँ। हाँ। हाँ।
मतलब एक वीडियो सामने कैमरे के अगे बनाना और गाना गाना बड़ा फर्क आ।
हम्म।
इ'यां लगी थर थर, मतलब भाई माफ़ करने अच्छा तो बात बेहतर।
हाँ।
तो फिर वैसे ही एक उस दिन थोड़ा सा गाना गाया, वो था हमारा गाना था एक हिम बिलासपुर है कि हम बेड़िया रे ठेकेदारा आया वारा जो पाइया नेआ पारा जो सांझो पैया बीबता।
हम्म।
मतलब बिलासपुर में जब अ, ये भाखड़ा बांध बना था ना नीचे, तो उस वक्त जो बिलासपुर की एक जो गांव थे नीचे दरियाव के कंधे बसे हुए थे, वो उजड़ गए थे।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा। हाँ, हाँ। हम्म। अच्छा।
तो मतलब वहाँ की जो स्थिति थी लोगों की, तो वो क्या बोलते थे कि बेड़िए रे ठेकेदारा, जो नाव वाला होता है उसको कि ठेकेदारा आया वारा जो नहीं जा पा रहा जो ये सांझो विपता पड़ी, मतलब हमको मुसीबत पड़ गई अब ना घर रहना कुछ नहीं, तो उस तरह का गाना था वो गाया मैंने दो।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। हाँ, हाँ। अच्छा।
फिर मेरे को लगा ना ना गाई सका हूँ माड़ा जा कुछ, पर मतलब भाई बेसुरे ने तो अब राम का गिद्दा क्या पुट्ठा क्या सीधा, वैसे वैसे गाया।
अच्छा। <laughs> हाँ। हम्म।
फिर उन उमंग भाई ने बोला भाई देखो कॉमेडी चलो अगर अच्छे लेवल की चल पड़े, जैसे बॉलीवुड टाइप चल पड़े, क्योंकि सपोर्ट किसी का है नहीं, सीधी सी बात है, अपने ही सिर पे कर रहा हूँ, वीडियो के सिर पे कितने दिन चलना है ना।
हम्म, हम्म। सही बात। हम्म। हम्म, हम्म।
तो उन्होंने बोला कि भाई अगर तूने रोटी खानी है तो तू ये कर भाई गाने का काम भी सीख ले, चल भाई जागरण ही लगेगा या कहीं स्टेज शो ही लगेगा, चल दो गाने गाए तो चल कुछ पैसे तो आएंगे आएंगे, नहीं तो मतलब वीडियो के जरिए कितने दिन चलना, नहीं तो रोटी खाना पीना मुश्किल है, बच्चे भी होने हैं, बीवी भी होनी है, माँ बाप भी हैं, सौ खर्चे हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
तो उस दिन के बाद वो मतलब जागरण में ले जाते थे, मेरे को गवा देते थे थोड़ा बहुत और कुछ सिखाते थे घर पे कि भाई इ'यां लाया कर, लोकां दे शर्म नहीं करनी, ये नहीं करना।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
फिर वैसे वैसे करदे करदे अज्ज मतलब हिम्मत भी खुली लोकां च गलाने दा भी कि होया।
हाँ।
धन्यवाद करदा मैं उमंग भाई दा कि उन्होंने बड़ा भारी सपोर्ट करा कि अजकल
चलिए, अ, हम बात करेंगे shyam की जेह्ड़ा हून गाना आया लेटेस्ट, वो दर्शकों थोड़ा जिहा तुस सुनाई देओ।
से गाना मतलब कि हमारे बिलासपुर का लोकल गाना वो भी जैसे कल्चर से रिलेटेड ही है ना, तो सारे जैसे गांव में गाते थे वैसे ही मैं भी सुनता था, चाची गाती थी ज़्यादा सी हमारे की, तू छड़ चरखे दा प्यार कुड़े।
हम्म। कल्चर, हाँ। हम्म। हम्म।
तो वैसे ही सोचा एक दिन मैं चल इसको अपने गाना गाई देती हैं लोग प्यार करके, तो चलो इसको गाने प्रेजेंट ही कर दें भाई अपने कल्चर है ना।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उस थी लाने की हम्म, हो तू छड्ड चरखे छड्ड चरखे दा प्यार कुड़े असां औना नी बाहरों, बाहर कुड़े असां मिलना नी बाहरों, बाहर कुड़े तू छड्ड चरखे। चरखे जो लाने तंदे कुड़े हुण छड्डी दे घरां दे धंधे कुड़े हुण छड्डी दे घरां दे धंधे कुड़े हुण छड्ड चरखे। तो ये मतलब एक बहुत प्यार मिल रहा है इस गाने को हमारे इसमें बहुत ही हमारे एक हम रील्स जी इसमें मतलब हमारे उमंग भाई जी उनकी वाइफ ने काम करा उसमें मॉडल के रूप में जो चरखे चलाने वाली थी।
हाँ। बहुत सारी रील्स जो है ना इंस्टा पे लोगों ने बनाई है इसमें। हम्म। हम्म, हम्म।
तो मतलब बहुत सारे हिमाचल में सभी लोगों ने इतना प्यार दिया इस गाने को, बहुत सारी रीलें बन रही हैं, अभी भी बन रही हैं, मतलब तो अच्छा लगता है कि सपोर्ट हो रहा है।
हम्म, हम्म। हम्म। हाँ।
बाकी सबसे ज़्यादा मातृशक्ति का धन्यवाद करता हूँ कि वो रीलें बनाती हैं, मर्दा तो काम <laughs> बेले नहीं है बेचारे।
हम्म।
<laughs> पर ये है भाई कोई गाछ बढ़ रहा, कोई कणक बढ़ रहा, कोई घाऽ गोहा सट्ट रहा है चक्की दा, कोई फुलके पका रही हैं तब गा रहे हैं, तो बड़ी खुशी होंदी कि अम, इस वजह से हमारा कल जो हिमाचली कल्चर है अब पहले इतना पॉपुलर ही नहीं था, पर अब जब से ये इंस्टा या फेसबुक या टिकटॉक आया था, हाँ, तो लोगों तक हर चीज़ पहुंच रही कि नहीं जी ये हिमाचल की बोली है, हिमाचल के गाने हैं, हिमाचल का कल्चर है, टोपी है, जो भी है, तो हर चीज़ मतलब अब अ, दुनिया में पहुंच रही है कि नहीं हिमाचल में भी कुछ चीज़ें हैं जो कि अ, हर कोने में पहुंच रही है, लोगों को पसंद आ रही है।
<laughs> हाँ। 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 बिल्कुल। लोगों तक कहीं ना कहीं पहुंच। हम्म। हम्म।
जैसे अ, बाहर से भी घूमने आते हैं लोग तो वो हिमाचल की टोपियाँ पहनते हैं, यार बहुत ही अच्छी है, हम ले जाता हूँ एक आधी, तो मेरे को कई मैसेज आते हैं भाई आप टोपी कहाँ से लाते हो, मतलब भाई घरे बनाओ।
हाँ, हाँ।
<laughs> तो मतलब ये अ, बड़ा अच्छा लगता है कि जो माताएं अब खुल के अपना टैलेंट दिखा रही, नहीं तो रही है बेचारी रोटी का आवाज जोग है ना, तो उनको भी एक फ्रीडम है कि नहीं आ, कुछ कर सकती हैं।
<laughs> हाँ।
अब आजकल बहुत सारी लेडीजें भी हैं जो अ, रीलें बना रही हैं और अपनी बोली में बना रही हैं और बहुत सारे दुनिया तक फैल रही है।
बोली में बना रही है, बिल्कुल।
तो खुशी होती है कि हमने एक शुरुआत करी अपनी हिमाचली बोली से लेकर, क्योंकि अ, अगर मैं कर देता कि पंजाब या कहीं और हिंदी में बनाता तो शायद इतना नहीं वायरल होता, है ना, इतना प्यार नहीं मिलता लोगों का।
जी। हाँ, हाँ। इतना प्यार नहीं मिलता, बिल्कुल। हम्म।
तो जैसे ही अपनी हिमाचली बोली कोई बोले यार इत्थै फटी दी चादर ये कंध टुट्टी दी, मतलब मैं ये अपना हिमाचल आ, अरे इत्थै नहीं, ये तो लोकेशन अच्छी नहीं है, ये मैं ऐसा दुसी जानी, ये बच्छू दुसी जाना, ये केह् दुसी जाना, मतलब मरने दो, ये तो यही तो हमारा हमारा असली कल्चर है भाई, यही तो हाँ दिखाना चाहें भाई असलियत चीज़ है क्या हिमाचल में, क्योंकि आर्टिफिशियल तो सब कुछ हो ही रहा है आजकल की, सजाए सजाए नहीं रखते गुलदस्ते, तो वो चीज़ तो है नहीं।
हाँ। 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 बिल्कुल। हम्म। हाँ, हाँ।
हिमाचल तो हिमाचल, ये जो असली चीज़ है उसको दिखाओ ताकि लोगों को पता लगे कि क्या एंकल होंदी, क्या बबरू होंदे, क्या मतलब हाँ सही गल्ल है, क्योंकि लोग भुल्ली गए हर चीज़ा।
बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल।
हाँ।
हर चीज़ को भूल गए ना कि पहले तो हम चोरी करते थे खेतों में जाके ककड़े चोरनियाँ, फिर वो लून पीपली लेकर छल्ली, हाँ छल्ली, तो मतलब स्कूल को जाना तो लून नमक चोर के ले जाना, को आम लोग के चोरने, काकड़ियाँ चोरनियाँ, मतलब अब कोई कहाँ रहे, अब तो बच्चे बेचारे घर में ही हैं, बस से जाते हैं, बस से
हाँ, हाँ, छल्ली भी चुरानी है ना? हाँ। हम्म। हाँ, हून तो बच्चें गी सखाया जंदा बैट बैट है ना? बैट।
बैट बॉल नहीं, बैट बॉल तो भी खत्म हो गया, हून ते फोन वाली गेम ही लै बच्चा थोड़ी देर होई गेआ।
हाँ, नहीं ये बोला जाता है ना माँ की नहीं बैड थिंग ये गलत है, नो यस ऐसे बोलती है ना आजकल माएँ भी अंग्रेजी वाली।
कुछ नहीं, नो नो नो, ये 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 नहीं करना, नो नो बेटे, ये तो बहुत गंदा, ये नहीं अच्छा काम।
चल। हाँ।
पहले लोहड़ी गाने जाते थे सारे गांव में, है ना, तो आजकल तो वो चीज़ें भी खत्म है, बोलते हैं वो बीमार हो जाना बच्चा बाहर जाने, है ना।
हाँ। हाँ।
हम तो पूरा पूरा दिन बकरी छड्डी रखनी, बलद छड्डी रखने, मतलब भैंसे चराने जाना, तो वो खुशी थी।
हाँ।
हाँ, वो, वो लिफाफे भर के ले जाने और खेले, पूरा दिन खेलना, चार पांच लड़के होने, पिट्ठू खेलना, बॉल खेलनी, मतलब हर तरीके के खेल थे।
हाँ। हाँ।
आज तो वो ख़त्म है चीज़ें ही। आजकल के बच्चों को तो पता भी नहीं है अभी खेल क्या चीज़ होती है, उनको तो मोबाइल से फुर्सत नहीं है।
जी, अंत में अ, श्याम दर्शकों को जो है वो क्या संदेश जो है वो देना चाहते हो?
संदेश यही देना चाहता हूँ कि अ, हमेशा सही रहें, स्वच्छ रहें और अपने कल्चर से जुड़े रहें और अपने माता पिता की सेवा करें।
जी, तो देखिए ये हमारे साथ जुड़े थे himachali munda shyam, जिनके बारे में जिन्होंने अपनी कहानी जो है वो सुनाई और हम कोशिश करेंगे कि और भी उनसे जुड़े हुए कुछ पहलू जो हैं वो आप तक पहुंचाएं। लेकिन यहाँ से एक सीख जो है वो himachali munda यानी कि श्याम की ज़िंदगी से देखने को मिलती है कि कितने स्ट्रगल के बाद जो है आज श्याम इस मुकाम तक पहुंचे हैं और आगे भी कोशिश जो है वो कर रहे हैं और साथ में अपने कल्चर को साथ लेकर चल रहे हैं। तो आपको कैसे लगा himachali munda shyam का ये इंटरव्यू, उनकी बारे में जानकर, उनकी ज़िंदगी की जानकारी जानकर, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। देखते रहिए saugandh TV.
आप देख रहे हैं saugandh TV, सौगंध वतन की।